देश में बढ़ रहे कुपोषण का जिम्मेदार कौन? भारत में कुपोषण एक गंभीर समस्या है और ये समस्या और अधिक बढ़ रही है। अब नीति आयोग ने भी यह मान लिया है कि पिछले आठ सालों में कुपोषण दर में वृद्धि हुई है। आयोग ने यह आशंका जताई है कि भारत 2023 तक जीरो हंगर का लक्ष्य पाने से चूक जाएगा। मैं आकृति और आप देख रहे हैं MNT News Network. हाल ही में नीति आयोग के सदस्य रमेश चंद ने कहा कि प्रति व्यक्ति खाद्य उत्पादन बढ़ने के बावजूद पिछले आठ वर्षों में देश में कुपोषण बढ़ गया है। उन्होंने इसके लिए बढ़ती खाद्य कीमतों को जिम्मेदार बताया है। साथ ही उन्होंने कृषि उत्पादकता वृद्धि को सालाना दो फीसदी से अधिक बढ़ाने की वकालत की है। नीति आयोग के सदस्य रमेश चंद ने बढ़ती खाद्य कीमतों को कुपोषण का जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि पिछले दो दशकों में कृषि संबंधी उत्पादों की कीमतें अन्य वस्तुओं की तुलना में 26 फीसदी अधिक बढ़ी है। ये बढ़ती खाद्य कीमतों और पर्यावरण संबंधी चिंताओं के साथ मिलकर भारत की कृषि उत्पादकता को जांच के दायरे में लाता है। उन्होंने संभावना जताया कि भारत 2023 तक जीरो हंगर लक्ष्य को प्राप्त करने से चूक जाएगा, क्योंकि प्रति व्यक्ति खाद्य उत्पादन बढ़ने के बावजूद पिछले आठ वर्षों में कुपोषण बढ़ गया है। बताते चले कि हाल ही में जारी साल 2023 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत को कुल एक सौ पचासी देशों में एक सौ ग्यारहवां स्थान दिया गया, जबकि इस सूची में भारत के पड़ोसी देश जैसे बांग्लादेश, भूटान, चीन और पाकिस्तान की भारत से बेहतर स्थिति में है। लेकिन केंद्र सरकार ने हमेशा की तरह त्रुटिपूर्ण प्रक्रिया अपनाए जाने का हवाला देते हुए लगातार तीसरी बार विश्व बैंक की इस रिपोर्ट का विरोध किया है। विश्व बैंक की 2015 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुपोषण अन्य ब्रिक्स सदस्य देशों की तुलना में दो से सात गुना अधिक है। वहीं संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन की 2021 के रिपोर्ट्स में भी इन्हीं नतीजों की ओर संकेत किया गया है। जागृति के इस मुहिम में आप हमारा साथ और सहयोग दें। जानकारी महत्वपूर्ण लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही हमारी अगली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। धन्यवाद। जय भीम, जय मूल निवासी, जय संविधान, जय भारत।